Hello students, welcome to AAA Bright Academy. Students, हम अपने weekly current affair series को कंटिन्यू करते हुए आज कवर करेंगे 11 से 17 अप्रैल के current affairs. सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अच्छे से कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर हमसे जुड़े रहना चाहते हैं do subscribe channel, press the bell icon. देख लेते हैं पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़। तो पहली न्यूज़ है हमारे पास कि इंडिया ने जो ओवरऑल फ्यूल कंजप्शन होती है इन अ ईयर, उसके अंदर डिक्रीज देखा है 9.1% का। तो इंडिया की जो ओवरऑल फ्यूल कंजप्शन है उसमें डिक्लाइन हुआ है 9.1% का इन द फाइनेंशियल ईयर 2020-2021। यानी लास्ट ईयर जब लॉकडाउन रहा तो उसकी वजह से इंडिया की जो फ्यूल डिमांड है वो डिक्लाइन हो गई 9.1%। तो ये क्वेश्चन आप सीधा सीधा पूछा जा सकता है। पहली बार ऐसा स्टूडेंट देखने को मिला 1999 के बाद। 1999 के बाद ये पहली बार ऐसा फेज देखने को मिला जहां पर हमें डिक्लाइन देखने को मिला। लेकिन जब हम बात करते हैं एलपीजी की, what is LPG? That is liquefied petroleum gas, जो घरों पे, घर के अंदर हम यूज़ करते हैं कुकिंग के लिए, उसके बारे में यहाँ पर कहीं ना कहीं बात हो रही है। वहाँ पर हमें स्टूडेंट कोई ज़्यादा डिक्लाइन देखने को मिला ना, यहाँ पर ग्रोथ ही रही, ठीक है। तो जो एलपीजी है, एलपीजी की जब मैं बात करता हूँ, that is liquefied petroleum gas, इसकी जो कंजप्शन है उसमें हमें कोई भी डिक्लाइन देखने को नहीं मिला। ये आप पॉइंट याद रखेंगे। देखिए, जब भी हम बात करते हैं इंडिया की ऑयल कंजप्शन की, तो वर्ल्ड में सबसे बड़ा ऑयल सप्लायर एक ग्रुप है ओपेक। इसके बारे में आप याद रखें, कई बार हम क्लास में बात कर चुके हैं। इसके टोटल 13 मेंबर्स हैं, ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं इंडिया के क्रूड ऑयल सप्लायर्स की, याद रखिएगा इंडिया के क्रूड ऑयल सप्लायर कौन-कौन हैं उनके बारे में बेसिक आपको पता होना चाहिए। तो सबसे बड़ा इंडिया क्रूड ऑयल सप्लायर है इराक, सेकंड नंबर पे जी हाँ यूएसए, बिल्कुल जी यूएसए सेकंड नंबर पे है, और थर्ड नंबर पे है नाइजीरिया, लास्ट ईयर के रिकॉर्ड्स की अगर मैं बात करूं, और फोर्थ नंबर पर आ गया है सऊदी। तो ऑब्वियसली हम अपने ऑयल कंजप्शन को, जो नीड्स हैं, जो ऑयल कंजप्शन ऑयल की रिगार्डिंग, उसको डाइवर्सिफाई कहीं ना कहीं कर रहे हैं। चलिए एलपीजी के बारे में बात करते हैं। तो एलपीजी एक ओडरलेस गैस है। जी हाँ, मैं सही कह रहा हूँ, एलपीजी एक ओडरलेस, यानी इसकी कोई स्मेल नहीं होती। फिर आप कहेंगे कि घरों में जब एलपीजी गैस की लीकेज होती है तो, तो बहुत पंजेंट स्मेल आती है। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से वही है कि एलपीजी गैस के अंदर कौन सा एजेंट ऐड किया जाता है जिसकी वजह से हमारे पास लीकेज डिटेक्ट हो पाती है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आ, हमारे पास to detect the leakage of LPG gas which agent added to it. Okay, याद रखिएगा स्टूडेंट्स, करेक्ट आंसर है इथाइल मरकैप्टन। जी हाँ, याद रखिएगा इथाइल मरकैप्टन, ये वो एजेंट है स्टूडेंट्स जो ऐड किया जाता है हमारे पास एलपीजी के अंदर ताकि कोई लीकेज जो हो उसको डिटेक्ट किया जा सके। चलिए जी नेक्स्ट न्यूज़।
साढ़े छः सौ बिलियन ऐड किए गए हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स में। तो आईएमएफ से रिलेटेड हमारे पास न्यूज़ है। देखिए, हमारे पास एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। कई बार आपने मेरे पिछले वीडियोस में इसके बारे में सुना होगा। आईएमएफ एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था जिसका काम है पूरे विश्व में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बनाए रखना, ठीक है, to manage financial stability throughout the world. तो इसके स्पेशल ड्राइंग राइट्स होते हैं जिनको हम एक और नाम से जानते हैं इंटरनेशनल रिजर्व एसेट्स। नाम से ही देखिए काफ़ी कुछ आपको पता चल रहा होगा। तो इसके अंदर साढ़े छः सौ बिलियन डॉलर का और एक्सपेंशन किया है। जब भी हम बात करते हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स की, सो यहाँ पर स्पेशल ड्राइंग राइट्स के अंदर पांच करेंसीज को हमारे पास एक रिजर्व बास्केट में रखा जाता है। तो पांच करेंसीज कौन कौन सी हैं? यूएस डॉलर, यूरो, पाउंड, कौन से पाउंड? ब्रिटिश पाउंड, ठीक है, Japanese yen and the last one but the not the least yuan, Chinese currency yuan. तो ये पांच करेंसीज इसमें हमारे पास आपको देखने को मिलती हैं special drawing rights of IMF. कई बार ये भी क्वेश्चन स्टूडेंट्स पूछ लिया जाता है। तो स्पेशल ड्राइंग राइट्स का संबंध किससे है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से। आईएमएफ की बात करूं स्टूडेंट, याद रखिएगा कि आईएमएफ के टोटल 193 मेंबर कंट्रीज हैं और 190th मेंबर जो है वो रिसेंटली ऐड हुआ है और उसका नाम आपसे पंजाब वाले पेपरों में स्पेशली पूछा जा सकता है, एंडोरा। याद रखिएगा ये हमारे पास एक यूरोपियन कंट्री है, एंडोरा नाम से हमारे पास जो ऐड हुई है किसके अंदर? आईएमएफ की 190th कंट्रीज की लिस्ट में। आईएमएफ का हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? आईएमएफ का हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा वॉशिंगटन डीसी में। और ये भी मैं आप स्टूडेंट आपको याद दिला दूं कि हमारे पास इसकी करंट एमडी कौन है, आईएमएफ के करंट एमडी कौन है? इनका एक फीमेल है जिनका नाम है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। नाम याद रखिएगा, Kristalina Georgieva. She is the current managing director of IMF, International Monetary Fund. चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से रिलेटेड कि आईएमएफ की हर साल एक रिपोर्ट आती है, ठीक है, और जो अभी रिसेंट रिपोर्ट आई है उसमें क्या कहा गया है कि अग, जो अभी का ईयर चल रहा है, ये करंट ईयर में इंडिया रजिस्टर करेगा 8.8% की ग्रोथ रेट। पिछले साल तो हमने डिक्लाइन देखा अपनी जीडीपी में, लेकिन यहाँ पे इस रिपोर्ट में कहा गया है, आईएमएफ की इस रिपोर्ट में कहा गया है कि 2021 में इंडिया के रिगार्डिंग वो 8.8% की ग्रोथ रेट देखने को मिलेगी। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है, name the report of IMF in which India's growth rate predicted at 8.8% in 2021। उस रिपोर्ट का नाम जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए जल्दी से। ओके, याद रखिएगा स्टूडेंट, रिपोर्ट का नाम है, बहुत ही फेमस रिपोर्ट है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। तो ये वो रिपोर्ट है जो आईएमएफ के द्वारा हर साल प्रकाशित की जाती है, पब्लिश की जाती है, और उसमें कहा गया है कि इंडिया अगले साल 8.8% जो है वो ग्रोथ रेट अटेन करेगा। चलिए नेक्स्ट हमारे पास न्यूज़ आईआईटी से रिलेटेड है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो वर्ल्ड का पहला माइक्रोसेंसर बेस्ड ईटीडी भारत में बनाया गया है, जिसका नाम रखा गया है नैनो स्निफर। भारत के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल जी, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। जो माइक्रो सेंसर बेस्ड ईटीडी है, ईटीडी की फुल फॉर्म क्या है? एक्सप्लोसिव ट्रेस डिटेक्टर। जो बम ब्लास्ट वगैरह होते हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए कहीं ना कहीं इसका यूज़ किया जाएगा नैनो स्निफर का। नैनो स्निफर को बनाने का काम एक आईआईटी बॉम्बे बेस्ड स्टार्टअप ने किया है, तो ये भी आपने याद रखना है। एक दूसरी खबर हमारे पास, सेकंड न्यूज़ हमारे पास आईआईटी से रिलेटेड है, आईआईटी खड़गपुर से। सो आईआईटी खड़गपुर के जो प्रोफेसर हैं सुमन चक्रवर्ती, उनको मिला है GD Birla award for scientific research. अब देखिए स्टूडेंट, आईआईटीज़ के बारे में जब भी हम बात करें कुछ ना कुछ अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ हमें देखने को मिलती रहती है। आईआईटीज़ ने हर मुश्किल घड़ी में इंडिया को टेक्नोलॉजी वाइज आगे बढ़ाने में हेल्प की है। तो भारत की पहली आईआईटी मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि आईआईटी खड़गपुर थी, और अभी गवर्नमेंट का टारगेट चल रहा है कि भारत के हर राज्य में एक आईआईटी एस्टेब्लिश की जाए। अभी हमने दो न्यूज़ यहाँ पर कवर अप की हैं, तो आपको ये दोनों जो पॉइंट्स हैं वो याद रखने हैं। देखिए जब भी आप बम ब्लास्ट वगैरह की बात करते हैं तो आपने एक टर्म बहुत बार सुनी होगी, बहुत ही कॉमन टर्म होती है आईईडी। आईईडी ब्लास्ट हुआ, न्यूज़ न्यूज़ वगैरह में सुनने को मिलता है। तो इसकी फुल फॉर्म याद रखना, किसी भी एग्जाम में पूछी जा सकती है, that is improvised. Full form याद रखना, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव, ठीक है, सॉरी स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, इम्प्रोवाइज्ड अगर हम बात करें यहाँ पर ये आपको ना फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस, ठीक है। तो ये आप फुल फॉर्म याद रखिएगा, पेपर में पूछी जा सकती है, बम ब्लास्ट वगैरह से रिलेटेड रहती है आईईडी, ठीक है। सो अब हमारे पास जब ये बम ब्लास्ट वगैरह होते हैं तो इसमें से काफ़ी ज़्यादा एनर्जी निकलती है, एक रिएक्शन होती है basically, that is exothermic reaction. Exothermic reaction क्या होती है स्टूडेंट, जहां पर बहुत सारी हीट और एनर्जी जो है वो बाहर निकलती है, उसको हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। सो जब भी बम ब्लास्ट वगैरह होता है तो याद रखना कौन सी रिएक्शन होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और अगर आपने जूनियर क्लासेस में पढ़ा हो तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन की एक अपोजिट रिएक्शन भी होती है जिसमें हीट और एनर्जी एब्जॉर्ब की जाती है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन में तो हीट और एनर्जी बाहर निकलती है। तो मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए अपोजिट ऑफ एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या कहलाता है, जिसमें हीट और एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब होती है। The opposite of exothermic reaction और प्रोसेस इज कॉल्ड व्हाट. तो स्टूडेंट बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था मेरा, तो that is called endothermic reaction. जी हाँ, याद रखिएगा एंडोथर्मिक। सो एंडोथर्मिक प्रोसेस या एंडोथर्मिक रिएक्शन वो प्रोसेस या रिएक्शन होती है जिसमें हीट और एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब होती है, ठीक है। और जब बम ब्लास्ट वगैरह होता है तो कौन सी रिएक्शन होती है, दैट इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन। चलिए जी आगे चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। सो नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास यूके से है। Duke of Edinburgh passes away at the age of 99, आप सब लोगों ने सुना ही होगा, ठीक है। ये हमारे पास क्वीन एलिजाबेथ जो अभी एम्परर हैं, उनके हस्बैंड थे प्रिंस फिलिप, इनकी अभी डेथ हुई है, ठीक है। ये लॉन्गेस्ट सर्विंग रॉयल कंसोर्ट थे। कंसोर्ट का मतलब जो हमारे पास रूलर है उसके स्पाउस, उनको हम कंसोर्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है। जो रूलर है, अभी रूलर कौन है, क्वीन एलिजाबेथ टू, तो ये अभी जिंदा है, ठीक है। और कब से इनकी कोरोनेशन हुई थी ये भी आप याद रखना। क्वीन एलिजाबेथ जो है 1953 से, जी हाँ याद रखिएगा, ईयर याद रखिएगा, ईयर इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वीन एलिजाबेथ 1953 से मोनार्क हैं हमारे पास यूके की, और साथ में कॉमनवेल्थ नेशंस की, जी हाँ ये भी याद रखिएगा। कॉमनवेल्थ हमारे पास एक ग्रुप है कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस, ठीक है। तो सॉरी थोड़ा सा इसको करेक्ट कर लेते हैं, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस, ठीक है। तो एक ग्रुप है, तो उसमें हमारे पास हेड कौन है अभी अगर हम बात करें, क्वीन एलिजाबेथ, और यूके की भी एम्परर कौन है, क्वीन एलिजाबेथ। और ये कब से हैं, 1953 से, ठीक है। जब से हमारे पास कोरोनेशन हुई है इनकी, 1953 में इनकी कोरोनेशन हुई थी, राज तिलक हुआ था क्वीन एलिजाबेथ टू का। कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के बारे में स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूं, ये हमारे पास ग्रुप है कितनी कंट्रीज का, 54 नेशंस इसमें मेंबर हैं इंक्लूडिंग इंडिया। तो आपने सुना होगा कॉमनवेल्थ गेम्स भी होती हैं, वो इन्हीं कंट्री से रिलेटेड होती हैं। तो याद रखिएगा क्वीन एलिजाबेथ हमारे पास 1953 से मोनार्क है और लॉन्गेस्ट सर्विंग मोनार्क है यूके की। जी हाँ याद रखिएगा, Queen Elizabeth two, she is the longest serving monarch of UK. और प्रिंस फिलिप जिनकी डेथ हुई है वो हमारे पास prince of Greece and Denmark, ठीक है। ये हमारे पास इनका जो जन्म हुआ था प्रिंस, प्रिंस थे ग्रीस और डेनमार्क के, और ग्रीस में इनका जन्म हुआ था, लेकिन अभी ये कहाँ के ड्यूक थे, he is the Duke of Edinburgh, ये आप याद रखिएगा। चलिए अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है कि हमने एक अच्छा क्वेश्चन हम देख लेते हैं। कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस की बात की कि जो क्वीन एलिजाबेथ है वो सिर्फ इंग्लैंड की रानी नहीं है, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस की भी हेड है, मतलब इस ग्रुप की हेड है, इंडिया की हेड नहीं है। ये कंफ्यूजन क्रिएट होनी होनी चाहिए आपके दिमाग में, ये इंडिया की हेड नहीं है, एक ग्रुप बना हुआ है उस ग्रुप की हेड है, ठीक है, जो कंट्रीज का ग्रुप है 54 नेशंस का। तो ये गेम्स वगैरह भी कंडक्ट करते हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि 2021, सॉरी अभी जो नेक्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स होनी है वो हमारे पास कहाँ होनी है, 2022 की कॉमनवेल्थ गेम्स। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, which city going to host 2022 Commonwealth Games, which city going to host 2022 Commonwealth Games, अगले साल होनी है ये।
तो याद रखिएगा स्टूडेंट, ये गेम्स हमारे पास कहाँ होंगी? यूके में ही होंगी, ठीक है, और ये होंगी बर्मिंघम में, ठीक है, बर्मिंघम में हमारे पास ये गेम्स जो हैं 2022 की कॉमनवेल्थ गेम्स जो हैं वो देखने को मिलेंगी, तो ये आप चीज़ याद रखिएगा। चलिए जी next news, FIFA suspend Pakistan and Chad football association. तो फीफा जो फुटबॉल की रेगुलेटरी बॉडी है और एस्टेब्लिश हुई थी बहुत ही पुरानी ऑर्गेनाइजेशन 1904 में, जिसका हेडक्वार्टर आपको ज्यूरिक में देखने को मिलेगा, ठीक है, और 211 नेशनल एसोसिएशंस को इसने अपने साथ जोड़े हुए हैं। तो यहाँ पर इसने क्या किया कि पाकिस्तान की जो फुटबॉल एसोसिएशन है, फुटबॉल फेडरेशन बेसिकली, और जो चैड कंट्री है, चैडियन फुटबॉल एसोसिएशन, इनको क्या कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है, क्योंकि इनके काम करने के तरीके में, गवर्नेंस में से गड़बड़ियां देखने को मिली। तो आपसे पूछ सकता हूं कि फीफा ने कौन सी दो कंट्रीज के फुटबॉल एसोसिएशन को सस्पेंड किया, that is Pakistan and Chad, ठीक है। चैड एक कंट्री है, कहां पर? अफ्रीका में, बिल्कुल सेंट्रल अफ्रीका में आपको देखने को मिलेगी एक कंट्री चैड, जिसके ऊपर पहले फ्रांस का रूल हुआ करता था। पाकिस्तान तो हमारी नेबरिंग कंट्री, आपको पता ही है इसके बारे में। चलिए अगर हम बात करें फीफा की, तो फीफा फुटबॉल की रेगुलेटरी बॉडी है और ज्ञानी इन्फेंटिनो इसके प्रेसिडेंट है। और अगला फुटबॉल वर्ल्ड कप जो है हमारे पास होने जा रहा है कहाँ, 2022 में फुटबॉल वर्ल्ड कप होगा और ये होगा हमारे पास कतर में, ठीक है। याद रखिएगा पहले भी हम बात कर चुके हैं 2022 का फुटबॉल वर्ल्ड कप होगा कतर में। लेकिन अभी इस साल जो सबसे बड़ा इवेंट फीफा से रिलेटेड होने जा रहा है वो है 2021 FIFA club world cup, football world cup. जो फुटबॉल के क्लब्स होते हैं उनका एक वर्ल्ड कप होने जा रहा है। मेरा क्वेश्चन ये है कि 2021 का FIFA club football world cup कहाँ होने जा रहा है? हाँ जी, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि 2021 का FIFA club football world cup कहाँ होने जा रहा है, कौन सी सिटीज को होस्ट करने जा रही है। ओके, करेक्ट आंसर है स्टूडेंट, 2021 में उम्मीद की जा रही है कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो जापान जो है वो 2021 का FIFA club football world cup जो है होस्ट करेगा। नेक्स्ट हमारे पास India record 7.2% ethanol blending in petrol. अब क्वेश्चन बच्चों, ये इथेनॉल ब्लेंडिंग होती क्या है? देखिए इथेनॉल, पहले तो आपको पता होना चाहिए कि इथेनॉल का केमिकल फॉर्मूला क्या है, that is C two H five O H. ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है। तो हमारे पास अगर हम बात करें इंडिया में हम इसको यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर ब्लेंडिंग करने के लिए। ब्लेंडिंग का मतलब क्या होता है, जो पेट्रोल है, आपको पता ही है कि क्रूड ऑयल हम इंपोर्ट करते हैं, हमारा ज़्यादातर कच्चा तेल हम बाहर से निर्यात करते हैं, सॉरी आयात करते हैं, माई अपॉलोजीज, इंपोर्ट करते हैं। तो अगर हम इसके अंदर इथेनॉल को मिक्स करके यूज़ करें तो हम ओवरऑल जो इंपोर्ट है, जो ओवरऑल क्रूड ऑयल इंपोर्ट है उसको रिड्यूस कर सकते हैं। क्रूड ऑयल इंपोर्ट को हम क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, इथेनॉल की ब्लेंडिंग करते हैं पेट्रोल में। तो भारत में अब ये इथेनॉल ब्लेंडिंग पहुंच गई है 7.2%, लेकिन हमारा लक्ष्य क्या है, इंडिया ने टारगेट रखा है कि एटलीस्ट 10% ब्लेंडिंग होनी चाहिए, ठीक है। और 2022 तक, 2022 तक हमारे पास 10% ब्लेंडिंग होनी चाहिए और 20% ब्लेंडिंग होनी चाहिए 2025 तक। तो ये दो क्वेश्चंस आपके दिमाग में हमेशा क्लियर होने चाहिए कि इंडिया ने आने वाले टाइम में कितना, क्योंकि ये ब्लेंडिंग से इंडिया काफ़ी हद तक जो अपने खर्चा है उसको काफ़ी हद तक जो हम आ, कच्चा तेल खरीदने पे जो पैसा खर्च करते हैं उसको काफ़ी हद तक क्या कर सकेगा, मिनिमाइज कर सकेगा। तो ये जो पॉइंट्स है आपके दिमाग में काफ़ी हद तक क्लियर रहने चाहिए और केमिकल फॉर्मूला भी आपको इथेनॉल का पता होना चाहिए। चलो एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, ethanol produced by which chemical process? उस केमिकल प्रोसेस का नाम बताइए जिसके थ्रू इथेनॉल की प्रोडक्शन होती है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए by which chemical process ethanol produced. Okay, correct answer है बच्चों फर्मेंटेशन। करेक्ट आंसर है इथेनॉल की प्रोडक्शन होती है through a process known as chemical process fermentation, ठीक है। तो ये पॉइंट जो है आपको याद रखना है, साइंस से रिलेटेड एक सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास meeting of World Bank 2021। World Bank IMF की एक जॉइंट मीटिंग थी, क्लब मीटिंग थी, ठीक है, जिसमें इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेशन किसने की, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने, ठीक है। So virtually participated in the 110 development committee meeting of World Bank and IMF 2021। और इन्होंने सिर्फ इंडिया को रिप्रेजेंट नहीं किया, इन्होंने बांग्लादेश, भूटान और श्रीलंका को भी रिप्रेजेंट किया। किसने? निर्मला सीतारमन ने। तो एक तो क्वेश्चन आपसे ही पूछा सकता है। देखिए आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, इनके बारे में याद रखना, ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन एस्टेब्लिश हुई थी after the Bretton Wood conference. याद रखिएगा हमारे पास आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक कब एस्टेब्लिश हुई थी? After the Bretton Wood conference. इसीलिए इन दोनों को क्या कहा जाता है? ब्रेटन वुड ट्विंस। तो पेपर में अगर कभी भी क्वेश्चन आ जाए, ये मैंने पहले भी बताया है कि ब्रेटन वुड ट्विंस हम किन्हें बोलते हैं, सो ये बोलते हैं हम World Bank and World Bank and IMF को, ठीक है। World Bank and IMF known as Bretton Wood twins. आपको मैं बता दूं कि इन्होंने इंडियन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, हमारे पास स्टेट किया है कि आत्मनिर्भर package 27.1 lakh crore amounting that is 13% of the GDP हमारे पास इंडियन गवर्नमेंट क्या करेगी, आने वाले टाइम में इकोनॉमी को आगे बढ़ाने के लिए यूटिलाइज करेगी। ये हमारे पास निर्मला सीतारमन ने कहा। अब देखिए कितना हो पाता है या नहीं हो पाता, वो तो गवर्नमेंट बाद में ही, गवर्नमेंट के स्टेप्स के अकॉर्डिंग ही पता चल पाएगा। चलिए अगर मैं क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो वर्ल्ड बैंक पूरे वर्ल्ड में लोन चैनलाइज करता है, डेवलपमेंट पर्पस लोन चैनलाइज करता है। और आपको बता दूं कि फ्रांस ऐसी कंट्री थी जिसने 1945 में बनने के बाद जिसको सबसे पहले लोन मिला, ठीक है, फर्स्ट कंट्री, ठीक है, टू गेट लोन, पहली कंट्री, ठीक है, जिसको लोन मिला फ्रॉम वर्ल्ड बैंक।
ये एक क्वेश्चन है जो आपको याद रखना है, ठीक है। फ्रांस फर्स्ट कंट्री 1945 में वर्ल्ड बैंक के बनने के बाद। और जुनेद अहमद, एक क्वेश्चन और याद रखिएगा, जुनेद अहमद का नाम आप याद रखिएगा। अब ये जुनेद अहमद कौन है, इनका नाम आपको बताना चाहिए। He is the World Bank country director for India, ठीक है। World Bank country director for India कौन है? जुनेद अहमद, ये बांग्लादेश के इकोनॉमिस्ट हैं। और वर्ल्ड बैंक के अगर हम बात करें प्रेसिडेंट कौन है, वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट का नाम आपको क्लियर रहना चाहिए। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट जो हैं वो कौन है हमारे पास? डेविड मेलपास। नाम याद रखेंगे, David Malpass is the current president of World Bank. और वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का दोनों का हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा वॉशिंगटन डीसी में। दोनों का हेडक्वार्टर कहां देखने को मिलेगा? वॉशिंगटन डीसी में। चलिए क्वेश्चन आप लोगों से मैं पूछ लेता हूं कि वर्ल्ड बैंक का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, stated goal, sorry the stated goal of World Bank is, हाँ जी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, the stated goal of World Bank is. So याद रखिएगा स्टूडेंट, रिडक्शन ऑफ पॉवर्टी। याद रखिएगा stated goal of World Bank is reduction of poverty. पूरे विश्व से गरीबी को खत्म करना, ये वर्ल्ड बैंक का सबसे आ, मतलब कि टॉप मोस्ट गोल या फिर टॉप मोस्ट प्रायोरिटी जो वर्ल्ड बैंक की है वो है reduction of poverty throughout the world. Next news की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है इंडिया, हमारे पास जीडीपी से रिलेटेड है, आईएमएफ से रिलेटेड ही है, तो आप देख लीजिए कि International Monetary Fund reported an increase in India's debt to GDP ratio. एक न्यूज़ हमारे पास क्या है कि इंडिया का डेट, डेट का मतलब जो लोन है और जीडीपी रेशो है वो हमारे पास पहुंच गई है 74% at the end of 2019 to 90% at the end of 2020। तो ये एक अच्छा साइन नहीं है कोविड की वजह से। तो ये कहीं ना कहीं रिपोर्ट्स जो हैं आपको याद रखना होगा कि आईएमएफ के रिपोर्ट्स क्या कहती हैं डेट टू जीडीपी रेशो को लेकर अबाउट इंडिया। तो ये एक न्यूज़ आप आईएमएफ के साथ ही अटैच करके याद कर लेंगे। चलिए जी नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। Russia Russian president can rule until 2036। तो रशियन प्रेसिडेंट जो है व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने एक नया बिल पास कर दिया है जिससे वो हमारे पास अगले दो प्रेसिडेंट टेन्योर्स के लिए रन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर सब कुछ सही रहा तो वो 2036 तक हमारे पास रशिया के प्रेसिडेंट बने रहेंगे। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि Vladimir Putin is one of the strongest person, ठीक है, जो रशिया में काफ़ी हद तक चीज़ों को कंट्रोल अभी भी कर रहे हैं। और अगर हम बात करें, Putin completes his ongoing fourth term as a president in 2024। अभी उनका चौथा टेन्योर चल रहा है जो कि 2024 में जाकर खत्म होगा। तो अगर ऐसा रहा तो वो छह टेन्योर्स वो कंप्लीट कर जाएंगे। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होगी कि अगर वो 2036 तक प्रेसिडेंट बने रहते हैं।
रशिया की बात करें तो बच्चों याद रखिएगा कि रशिया सबसे बड़ी कंट्री है, ठीक है, largest country in terms of area, ठीक है, एरिया में, और इसके अंदर 11 टाइम जोन्स है। जी हाँ, जैसे इंडिया में तो एक ही सिंगल टाइम जोन है, तो 11 टाइम जोन्स हमारे पास आपको देखने को मिलेंगी कहाँ पर, रशिया में। एक छोटा सा पॉइंट आपको और पता होना चाहिए कि who is the current prime minister of Russia. Prime minister की पोस्ट है यहाँ पर, और मिखाइल यहाँ पर जो है वो प्राइम मिनिस्टर हैं, और यहाँ पर लोअर हाउस को डूमा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, रशिया के लोअर हाउस को हम डूमा के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपसे लोगों से पूछ लेता हूँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि रशिया में पहले मोनार्की हुआ करती थी, क्योंकि अब भी कहीं ना कहीं आपको मोनार्की जैसा सिस्टम देखने को मिल रहा है, लेकिन एक टाइम पे रशिया में कंप्लीट मोनार्की हुआ करती थी। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है कि मोनार्की रशिया से अबोलिश किस ईयर में हुई? So monarchy abolished in which particular year? Russia से मोनार्की जो है वो कौन से ईयर में अबॉलिश की गई? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। Monarchy abolished from Russia in which particular year? तो करेक्ट आंसर है स्टूडेंट हमारे पास 1917। जी हाँ, करेक्ट आंसर याद रखिएगा 1917, 1917। चलिए जी next, WazirX launched an NFT market place. देखिए वजीर एक्स एक भारत की कंपनी ही है, ठीक है, और इसको ओन कौन करता है? Binance owned crypto currency exchange, ठीक है। तो इसने हमारे पास क्या किया है, इंडिया का पहला मार्केट प्लेस लॉन्च किया, जो कि हमारे पास किसके लिए रहेगा, for non fungible tokens NFT, ठीक है, which will enable the artist to create and auction their digital assets, जहां पर जो आर्टिस्ट हैं वो अपने डिजिटल एसेट्स को क्रिएट और बेच पाएंगे। ब्लॉकचेन बेस्ड प्लेटफॉर्म एक तरह से ये रहेगा। देखिए आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास वजीर एक्स जो है वो एक ऐप है जिस जहां पर आप क्या कर सकते हो, डिजिटल करेंसीज को खरीद और बेच सकते हो। बेसिकली अभी तक तो ये चल रहा है, लेकिन अभी इन्होंने मार्केट प्लेस एक ओपन कर दिया किसके लिए, नॉन फंजिबल टोकन्स के लिए। तो ये भी आपने कहीं ना कहीं चीज़ याद रखनी है। देखिए अभी तक डिजिटल करेंसीज को लेकर पूरे इंडिया में अभी तक ये कंफर्म नहीं हो पाया कि क्या इनको लीगलाइज किया जाएगा या इलीगल डिक्लेयर किया जाएगा, लेकिन फिलहाल के लिए आपको याद रखना है कि digital currency as per the latest Supreme Court rule legal है, अभी तक लीगल है, लेकिन फ्यूचर में इनको इलीगल डिक्लेयर किया जा सकता है। और आपको मैं चीज़ बता दूं कि पिछले लेक्चर में भी हमने बात की थी, जहां पर हमने बात की थी कि पेटीएम ने क्या कहा है कि हमारे पास जो यूएस के कस्टमर्स हैं वो अपनी डिजिटल करेंसी को फिएट करेंसी में कन्वर्ट करा सकते हैं, यूएस डॉलर में कन्वर्ट करा सकते हैं। एक न्यूज़ मैं रिकॉल कराना चाहूँगा, पिछली एक पुरानी न्यूज़ है जो इंपॉर्टेंट है कि यूनिकैश नाम से वर्ल्ड का पहला क्रिप्टो बैंक भी बन चुका है, जहां पर आप डिजिटल करेंसीज को डिपॉजिट कर सकते हैं, ठीक है, और विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो सिंपल नॉर्मल बैंक की तरह हमारे पास एक फर्स्ट क्रिप्टो करेंसी बैंक जो है उसका नाम क्या है, यूनिकास, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा, वर्ल्ड का पहला क्रिप्टो करेंसी बैंक कौन सा है, यूनिकास। ये पहले हम ऑलरेडी न्यूज़ कर चुके हैं। चलिए पेटीएम की बारे में हमने लास्ट लेक्चर में बात की थी, अब मेरा क्वेश्चन वहीं से है, उसी से रिलेटेड है। आप मुझे स्टूडेंट कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि पेटीएम के करंट हमारे पास सीईओ कौन है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए पेटीएम के करंट सीईओ कौन है, who is the current CEO of Paytm.
ओके, करेक्ट आंसर देख लेते हैं स्टूडेंट। करेक्ट आंसर है हमारे पास डैन स्कूलमैन, ठीक है, डैन स्कूलमैन ये हमारे पास is the current CEO of Paytm, तो ये आप नाम याद रखिएगा। चलिए जी आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास student 2021 British Academy Film Awards. आपको बस ये एज इट इज़ याद रखना है कि इस बार जो है हमारे पास बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला है, नोमैडलैंड को, और यहाँ पर बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है हमारे पास क्लोई जाहो को। इनका नाम याद रखिएगा बच्चों, पूरी पॉसिबिलिटी है किसी ना किसी एग्जाम में इनका नाम आपसे जरूर पूछा जाएगा, क्योंकि नोमैडलैंड एक ऐसी मूवी बन चुकी है जो कई सारे अवार्ड जीत चुकी है और इसके लिए इनकी डायरेक्टर की बहुत ज़्यादा सराहना थ्रू आउट द वर्ल्ड हो रही है। तो पहली बार किसी फीमेल डायरेक्टर को इतने बड़े लेवल पे अवार्ड मिले हैं, तो सीधा सीधा इनका नाम याद रखिएगा। तो बाफ्टा की फुल फॉर्म याद रखिएगा, British Academy of Film and Television Arts. चलिए जी नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट न्यूज थोड़ी सी इंटरेस्टिंग स्पेस से related. So Soyuz rocket launches three member crew to I double S. I double S means International Space Station. तो यहां पर आप देखिएगा Russia Soyuz M S eighteen U A Gagarin rocket. तो हमारे पास एक रॉकेट है Soyuz M S eighteen U A Gagarin, जिसका नाम फॉर्मर हमारे पास एस्ट्रोनॉट यूरी गैगरिन के नाम पर रखा गया है। अगर आपको याद हो थोड़ा सा, बचपन में हमने सबने सुना होगा कि फर्स्ट पर्सन जो स्पेस में पहुंचे उनका नाम था यूरी गैगरिन। तो उनकी फ्लाइट को 60 साल पूरे हो चुके हैं, सिक्सटियथ एनिवर्सरी थी। तो यहाँ पर जो रॉकेट हमने लॉन्च किया, बेसिकली रशिया ने लॉन्च किया, उसका नाम उन्होंने यूरी गैगरिन के नाम पर ही रखा। और ये जो रॉकेट है इसने कहाँ से उड़ान भरी? So Baikonur Cosmodrome that is in Kazakhstan, ठीक है, कॉस्मोड्रोम कजाकिस्तान, बाइकोनोर को जो ये हमारे पास कहाँ है, कजाकिस्तान में, ये भी नाम आप याद रखिएगा। सो आपको एक और चीज़ मैं रिकॉल करा दूँ स्टूडेंट, यूरी गैगरिन ने जिस रॉकेट के थ्रू स्पेस में ट्रैवल किया था, यूरी गैगरिन ने जिस रॉकेट के थ्रू स्पेस में ट्रैवल किया था उसका नाम था वोस्टोक वन। कब? 12 अप्रैल 1961 को। 12 अप्रैल 1961 को उन्होंने ट्रैवल किया था। अब पूरे 60 साल उस चीज़ को पूरे हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि आईएसएस की बात हम बार बार करते रहते हैं, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की। अब यहाँ पर तीन एस्ट्रोनॉट्स को फिर से भेजा गया है, ठीक है, थ्री मेंबर क्रू। चलिए जी, अगर हम बात करें एक और न्यूज़ की, तो ये तो ये आप पूरा का पूरा कंसेप्ट जो है वो याद रखिएगा। आपको मैं एक और चीज़ याद करा दूं कि भारत से इकलौते पर्सन जो स्पेस में ट्रैवल करके आए हैं उनका नाम है राकेश शर्मा। जी हाँ, सही सुना आपने कि इकलौते पर्सन। आप में से कुछ लोग बोलेंगे कल्पना चावला भी तो है, लेकिन शी इज़ नॉट इंडियन, वो इंडियन ओरिजिन से थी, अपनी नेशनैलिटी वो चेंज कर चुकी थी। सुनीता विलियम्स है, ये सब इंडियंस नहीं हैं स्टूडेंट्स, याद रखिएगा। ये सब लोग भारतीय नागरिकता छोड़ चुके थे और इन्होंने इंडियंस कहलाने का कोई शौक नहीं था। मतलब कि ये उस टाइप के पर्सन थे जो यूएसए के लिए काम कर रहे थे, नासा के लिए काम कर रहे थे। इकलौते भारतीय जो हमारे पास स्पेस में ट्रैवल कर चुके हैं उनका नाम है राकेश शर्मा। 1984 में इन्होंने स्पेस में ट्रैवल किया था और रशियन रॉकेट से ही इन्होंने ट्रैवल किया था, ये भी मैं आपको याद करा दूं, ठीक है। चलिए एक और न्यूज़ मैं आपको स्पेस से रिलेटेड एक और का साथ ही कवर कर देता हूँ कि स्पेस एक्स जो हमारे पास एक प्राइवेट स्पेस कंपनी है एलोन मस्क की, उसने क्या कहा है, उसने कहा है कि हमारे पास वो चार लोगों को हमारे पास जो हमारे पास सिविलियंस होंगे, खास बात क्या है, सिविलियंस, उनको हमारे पास एक मिशन के थ्रू, मिशन का नाम होगा इंस्पिरेशन फोर, इनको स्पेस में भेजेगा। यानी कि अभी तक तो सिर्फ एस्ट्रोनॉट्स या रिसर्चर ही स्पेस में जाया करते हैं, लेकिन अब सिविलियंस भी स्पेस में जाने लगेंगे और मिशन का नाम होगा इंस्पिरेशन फोर। इन चार लोगों के नाम आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, Christopher, doctor Sian Proctor, Jared Isaacman and Hayley. तो ये चार लोग होंगे जो फर्स्ट बैच जो हमारे पास स्पेस एक्स के फाल्कन नाइन रॉकेट के थ्रू हमारे पास स्पेस तक पहुंचेंगे और इनका मिशन होगा सितंबर 15 2021 में। तो ये एक इंटरेस्टिंग न्यूज़ स्पेस से रिलेटेड, हमारी स्पेस की तरफ एक और नई छलांग। चलिए आपको अगर मैं यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँ कि स्पेस के अंदर अब इतनी अपॉर्चुनिटीज़ है कि हम जितना भी उसको समझने की कोशिश करें उतना ही कम। लाइक कई सारे इंपॉर्टेंट मेटल्स और बहुत कुछ स्पेस में अवेलेबल है। जैसे अभी कुछ टाइम पहले एक एस्ट्रॉयड की बात चल रही थी, जो एस्ट्रॉयड बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, जिसकी कीमत क्वाड्रिलियन में थी, ट्रिलियंस में भी नहीं, क्वाड्रिलियंस में, क्वाड्रिलियंस डॉलर्स में, ठीक है। तो मेरा क्वेश्चन यही है कि आप मुझे उस एस्ट्रॉयड का नाम बताइए जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो ज़्यादातर बना हुआ है गोल्ड का, प्लेटिनम का और आयरन का, और ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे, बिटवीन मार्स एंड जुपिटर। तो मार्स और जुपिटर के बीच में उस एस्ट्रॉयड का नाम मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए जो मार्स और जुपिटर के बीच में आपको देखने को मिलेगा, और पूरा का पूरा ये बना हुआ है मेटल का और जिसकी वैल्यू क्वाड्रिलियंस में है। Asteroid between Mars and Jupiter, अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था ये।
पंद्रह मिनट ये वेस्ट करेंगे फिर अगर आप अपनी रिकॉर्डिंग करनी वीडियो तो किसी तीसरे को
ओके, करेक्ट आंसर है स्टूडेंट साइकी 16। जी हाँ, करेक्ट आंसर याद रखिएगा, साइकी 16 वो एस्टेरॉयड है जो मार्स और जुपिटर के बीच में आपको देखने को मिलेगा, जिसकी वैल्यू क्वाड्रिलियंस में है, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट हमारे पास lost golden city in Luxor. तो एक हमारे पास प्राचीन सिटी, 3000 साल पुराना शहर हमारे पास लक्सर में मिला है। लक्सर कहाँ है? हमारे पास इजिप्ट में। तो इस सिटी का नाम है राइज ऑफ द एटन। जी हाँ, इस सिटी का नाम याद रखिएगा, राइज ऑफ द एटन, और लॉस्ट गोल्डन सिटी भी इसको नाम दिया जा रहा है। इसकी खोज की है ज़ाही हवास ने, एक फोर एक बहुत ही फेमस रिसर्चर है ज़ाही हवास। तो ऐसा कहा जा रहा है कि हमारे पास ये 18 डायनेस्टी किंग इमोटेप 3 से बिलोंग करते हैं, जो कि हमारे पास लगभग 3000 साल पहले रूल किया करते थे। तो ये इजिप्ट में हमारे पास ये जो सिटी है वो मिली है, तो अपने आप में एक बहुत बड़ी डिस्कवरी, 3000 साल पुरानी एक बहुत बड़ी सिटी लक्सर में मिल चुकी है। तो ये आप सीधा सीधा क्वेश्चन याद रखेंगे। इजिप्ट के बारे में बात करूं बच्चों, इजिप्ट अभी बहुत हद तक न्यूज़ में था, और क्यों न्यूज़ में था आपको पता ही है, स्वेज कनाल ब्लॉक हो गई थी। तो स्वेज कनाल हमारे पास उसको ओन कौन करता है हमारे पास राइट नाउ इजिप्ट. और स्वेज कनाल में एवर गिवन नाम से एक शिप फंस गया था हमारे पास। शिप का नाम क्या था? शिप का नाम याद रखिएगा एवर गिवन, एवर गिवन, जो कि पूरी ट्रेड को ब्लॉक कर दिया था जिसने हमारे पास। चलिए एक क्वेश्चन स्वेज कनाल से रिलेटेड ही पूछ लेता हूं। स्वेज कनाल काफी ज्यादा न्यूज में थी, तो स्वेज कनाल की टोटल लेंथ कितनी है, जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा हूं। हाँ जी, total length of Suez canal, Total length of Suez Canal.
ये वाला लाइट इधर लगा देना मैडम
Okay, so याद रखना बच्चों 120 माइल्स, जी हाँ 120 माइल्स। अगर आप किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे लगभग लगभग 193 किलोमीटर यहाँ पर टोटल हमारे पास लेंथ बनेगी, 193 किलोमीटर में और माइल्स में 120, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट हमारे पास commemorative postal stamp on Rajyogini Dadi Janki. अब ये राजयोगिनी दादी जानकी कौन थी? ये हमारे पास ब्रह्म कुमारी, जो हमारे पास एक नया रिलीजन एक तरह से कंसिडर किया जाता है, उनकी फॉर्मर चीफ थी, ठीक है। उनको दादी जानकी के नाम से जाना जाता था, राजयोगिनी दादी जानकी। उनके नाम पर एक कॉमरेटिव यादगार पोस्टल स्टैंप इशू की है हमारे पास वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने। तो आपको मैं बता दूं कि ब्रह्म कुमारी जो है वो one of the newest religion consider किया जाता है पूरे वर्ल्ड में, जो कि शुरू हुआ था नाइनटीन थर्टीज हैदराबाद में। लेकिन ये इंडिया का हैदराबाद नहीं है, कंफ्यूजन मत होनी होनी चाहिए आपके दिमाग में। हैदराबाद कौन सा? सिंध वाला हैदराबाद। आपको पाकिस्तान के सिंध प्रांत में एक हैदराबाद नाम का शहर देखने को मिलेगा, वहां से ये पूरा का पूरा रिलीजन जो है वो शुरू हुआ। और आज की डेट में इनका जो हेडक्वार्टर है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा? माउंट आबू में। इनका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ देखने को मिलेगा? माउंट आबू में। थोड़ा सा डिटेल में मैं आपको बता देता हूँ इस चीज़ के बारे में कि 1936 में, ठीक है, 1936 में एक पर्सन हुए लेखराज कृपलानी जी, ठीक है। लेखराज कृपलानी वो पर्सन थे जिन्होंने नींव रखी ब्रह्म कुमारी, जो हमारे पास नया एक रिलीजन एक तरह से माना जाता है। तो he is the founder of Brahma Kumaris, ठीक है, लेखराज कृपलानी, ठीक है, लेखराज कृपलानी नाम याद रखिएगा, सीधा सीधा क्वेश्चन। 1936 में इन्होंने सबकी शुरुआत की, ठीक है। और आज की डेट में ये पूरा का पूरा जो इनका सेंटर है वो कहाँ पर है? माउंट आबू, राजस्थान। ये वो जगह है जहां पर ब्रह्म कुमारी का जो एक तरह से हेडक्वार्टर या सेंटर कंसिडर किया जाता है, माउंट आबू, ठीक है। ये अरावली माउंटेन रेंज का एक हिस्सा है माउंट आबू, और यहाँ पर कई सारे ऐतिहासिक धार्मिक स्थल आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अरावली माउंटेन रेंज का हिस्सा है माउंट आबू। इसके बारे में हमने पिछले वीडियोस में बात भी की थी। चलिए क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। माउंट ये हमारे पास, ये तो न्यूज़ हमारे पास कवर हो गई। एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ कि माउंट आबू में आपको देखने को मिलेंगे दिलवारा टेम्पल्स। माउंट आबू में देखने को मिलेंगे, बहुत ही फेमस टेम्पल है दिलवारा टेम्पल्स। ये दिलवारा टेम्पल्स किस रिलीजन से रिलेटेड है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, दिलवारा टेम्पल्स हमारे पास कौन से रिलीजन से रिलेटेड हैं?
तो ये रिलेटेड है स्टूडेंट जैनिज्म से, याद रखिएगा दिलवारा टेम्पल बहुत ही फेमस जैन टेम्पल्स हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे माउंट आबू राजस्थान में। चलिए जी नेक्स्ट न्यूज़, मिलिट्री एक्सरसाइज शांतिर और गोशेना, ठीक है 2021। तो हमारे पास ये बांग्लादेश में एक मिलिट्री एक्सरसाइज परफॉर्म की गई, ठीक है, मल्टी नेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज जिसमें इंडियन आर्मी ने भी पार्टिसिपेट किया। इसकी यहाँ पर एक UN mandated counter terrorism exercise थी, बेसिकली काउंटर टेररिज्म एक्सरसाइज थी। थीम इसकी क्या रही, रोबस्ट पीस कीपिंग ऑपरेशंस, ठीक है। इसमें किस किस ने पार्टिसिपेट किया तो ये भी आप याद रखेंगे, royal Bhutan army, Sri Lankan army and Bangladesh army apart from Indian army, ठीक है। तो चार बेसिकली बड़ी आर्मीज ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। तो over the period of time हम देख रहे हैं कि इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन काफ़ी हद तक अच्छे हो रहे हैं, जो कि एक अच्छा साइन है। अगर हम बात करें, रिकॉल करने की कोशिश करें, 16 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश आज़ाद हुआ था, जिसको हम विजय दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। ये वो डे है जिसको हम और बांग्लादेश विजय दिवस के रूप में मनाते हैं, सिक्सटीन ऑफ दिसंबर 1971। और अभी इनको सेवन हमारे पास इनकी एनिवर्सरी थी, ठीक है, फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी इंडिपेंडेंस की। तो हमारे पास आपको याद रखना होगा कि बांग्लादेश की आर्मी ने हमारे पास हमारी रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट किया। केवल वर्ल्ड में तीन ही आर्मीज हैं जिन्होंने हमारे रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट किया है। सबसे पहले फ्रेंच आर्मी ने 2016 में, याद रखिएगा, नोट डाउन करना चाहे तो कर सकते हैं, 2016 में फ्रेंच आर्मी ने पार्टिसिपेट किया था, 2017 में यूएई की आर्मी ने पार्टिसिपेट किया था और अब बांग्लादेश की आर्मी ने पार्टिसिपेट किया। तो टोटल तीन आर्मीज हैं पूरे विश्व में जिन्होंने हमारे रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट किया है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात और याद रखेंगे, बांग्लादेश के दो पोर्ट्स का हम यूज करेंगे आने वाले टाइम में, चत्तोग्राम एंड मोंगला। ये दो वो पोर्ट्स हैं जिनको इंडिया डेवलप कर रहा है और इनका आने वाले टाइम में इंडिया यूज करेगा ट्रेड को प्रमोट करने के लिए। तो याद रखिएगा चत्तोग्राम पोर्ट और मोंगला पोर्ट, ये दोनों आपको कौन सी कंट्री में देखने को मिलेंगे, दैट इज इन बांग्लादेश, ठीक है। ये दोनों पोर्ट्स कहाँ हैं, बांग्लादेश में। चलिए मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि बांग्लादेश और भारत बहुत सारी नदियां शेयर करते हैं, बहुत सारी रिवर शेयर करते हैं। तो मणिपुर हमारी जो एक स्टेट है, हमारी एक सॉरी मणिपुर नहीं, सॉरी त्रिपुरा, माय अपॉलोजीज, त्रिपुरा जो हमारी एक स्टेट है नॉर्थ ईस्ट में, उस स्टेट में ड्रिंकिंग वाटर के लिए बांग्लादेश के एक रिवर का यूज किया जाता है। ड्रिंकिंग वाटर के लिए, पानी पीने के पानी की सप्लाई के लिए बांग्लादेश के एक रिवर से पानी लिया जाता है। वो कौन सी रिवर है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। Which Bangladeshi river water use for drinking and other purposes in Tripura? Okay, Feni river, याद रखिएगा स्टूडेंट, कौन सी river, the river name फैनी रिवर। चलिए जी आगे चलते हैं। World first climate change law for financial sector. पहली बार हमें देखने को मिल रहा है कि हमारे पास किसी कंट्री ने क्लाइमेट चेंज लॉ बनाया है फाइनेंशियल सेक्टर के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि न्यूजीलैंड ने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है climate change law for the regulation of financial sector. इसमें क्या होगा कि जितने बैंक हैं, इंश्योरेंस है या जो भी फाइनेंशियल सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं, अगर वो कोई भी हमारे पास चेंज करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो उससे क्लाइमेट चेंज पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा उसके ऊपर उन्हें रिपोर्ट जो है वो गवर्नमेंट को हैंड ओवर करनी है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग अपने आप में ये एक लॉ बनाया गया है, किसके द्वारा, जैसिंडा एंड्रन के द्वारा, ये हमारे पास न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर है। और याद रखिएगा, अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी क्वीन एलिजाबेथ टू की, तो अगर आपसे कभी भी पूछ लिया जाए कि न्यूजीलैंड के मोनार्क कौन है, तो मोनार्क एलिजाबेथ टू ही हैं। जी हाँ, अगर आपसे पूछ लिया गया कि मोनार्क ऑफ न्यूजीलैंड, तो वो क्वीन एलिजाबेथ टू ही हैं, ये बात आपको पता होना चाहिए। लेकिन पावर प्राइम मिनिस्टर के पास ही है, और प्राइम मिनिस्टर कौन है हमारे पास, जैसिंडा एड्रन, ठीक है। तो अगर एक और एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि कार्बन न्यूट्रल ट्रांसपोर्ट के बारे में भी कहीं ना कहीं न्यूजीलैंड बात कर रहा है कि 2025 तक जो इनका सारा का सारा ट्रांसपोर्ट होगा वो कार्बन न्यूट्रल होगा, उसके लिए भी कहीं ना कहीं ये अभी से काम कर रहे हैं। तो बड़ा इंटरेस्टिंग हमारे पास हमें कई सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं न्यूजीलैंड में, जो कि एक आइलैंड कंट्री है। यहाँ पर नॉर्दर्न आइलैंड्स को सदर्न आइलैंड से कौन अलग करता है? कुक स्ट्रेट। जी हाँ, एक बड़ा इंटरेस्टिंग ज्योग्राफी का क्वेश्चन हमारे पास कुक स्ट्रेट जो है, याद रखिएगा, कुक स्ट्रेट जो है, सॉरी एस टी, थोड़ी स्पेलिंग गलत हो गई, थोड़ा सा हम दोबारा से ही लिख लेते हैं। सो, आपको याद रखना है कि कुक स्ट्रेट जो है, ठीक है, ये वो स्टेट है जो हमारे पास क्या करता है, नॉर्थ न्यूजीलैंड को साउथ न्यूजीलैंड से अलग करता है। जी हाँ, याद रखिएगा, नॉर्थ न्यूजीलैंड को साउथ न्यूजीलैंड से अलग कौन करता है? नो, कुक स्ट्रेट, ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि कुक स्ट्रेट अगर सेपरेट कर रहा है नॉर्थ स्टेट का मतलब क्या होता है, एक पतला समुद्री रास्ता, ठीक है। तो इसका मतलब ये कनेक्ट भी कर रहा होगा दो दो अलग अलग वाटर बॉडीज को। तो कौन सी दो वाटर बॉडीज को ये आपस में कनेक्ट कर रहा है? एक तो है साउथ पैसिफिक ओशन। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि कुक स्ट्रेट जो है वो साउथ पैसिफिक ओशन को कौन सी सी के साथ कनेक्ट करता है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, साउथ पैसिफिक ओशन को कौन सी सी के साथ कनेक्ट करता है? ठीक है, Cook Strait connect which sea to the South Pacific Ocean.
ओके, करेक्ट आंसर है स्टूडेंट तस्मान सी। करेक्ट आंसर है हमारे पास तस्मान सी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारे पास PNB digital initiative PNB ease. तो पीएनबी डिजिटल इनिशिएटिव लॉन्च इन्होंने किया PNB ease to commemorate the 127 year of their service to the nation. यानी कि देखिए 127 ईयर हो चुके हैं पीएनबी को देश के लिए काम करते हुए। तो यहाँ पर, यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है, banking to the, on the go. ठीक है, banking on the go model पे ये काम करेंगे। तो अगर हम बात करें पीएनबी की, पंजाब नेशनल बैंक की, तो ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा गवर्नमेंट बैंक है। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा पहला government bank State Bank of India, और दूसरे नंबर पर जो बैंक आता है वो है पीएनबी। पीएनबी ने ओवर द ईयर देश के लिए सर्विस की है और अभी रिसेंटली कुछ बड़े मर्जर जो है पीएनबी में देखने को मिले थे। जैसे हम अगर 1993 में बात करें तो 1993 में पीएनबी के अंदर एक बैंक को मर्ज किया गया था, याद रखिएगा न्यू बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, न्यू बैंक ऑफ इंडिया को पीएनबी के अंदर मर्ज किया गया था। 2020 की अगर मैं बात करूं, ठीक है, 2020 की अगर मैं बात करूं, 2020 में Oriental Bank of Commerce, Oriental Bank of Commerce and United Bank of India UBI, तो इन दोनों को भी पीएनबी के अंदर मर्ज किया गया था। और उसके बाद पीएनबी का जो एक तरह से रुतबा है, ठीक है, वो और ज़्यादा भारत में बढ़ गया, क्योंकि इतने बड़े लेवल पर ये बैंकिंग जो सर्विसेज हैं वो अवेल करा रहा है थ्रू आउट द इंडिया. इसकी एस्टेब्लिशमेंट स्टूडेंट अभी से नहीं हुई थी, 1894 में इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी और ये भारत का पूर्णतः स्वदेशी बैंक है, पूर्णतः पहला पूर्णतः स्वदेशी बैंक, सॉरी भारत का पहला पूर्णतः स्वदेशी बैंक। पहला पूर्णतः स्वदेशी बैंक का मतलब जिसको बनाने में सारी मैनेजमेंट इंडियन थी, पैसा इंडियन लगा था। उसके बाद कई सारे इंडियन बैंक खुले, लेकिन जो भारत का पहला पूर्णतः स्वदेशी बैंक था वो था पीएनबी 1894 में, जिसको लाला लाजपत राय ने एस्टेब्लिश किया। लेकिन इनके साथ एक को फाउंडर भी थे। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि name the co founder of PNB along with Lala Lajpat Rai. Lala Lajpat Rai ji के अलावा एक और को फाउंडर थे पीएनबी में, जरा उनका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। ओके, सो करेक्ट आंसर है दयाल सिंह मंजीठिया। जी हाँ, याद रखिएगा पीएनबी को बनाने में दो लोगों का अहम योगदान था, लाला लाजपत राय एंड दयाल सिंह मंजीठिया। ठीक है, तो इन दोनों का नाम जो है आपको याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, Dayal Singh Majithia and Lala Lajpat Rai. Next, Sushil Chandra appointed as twenty fourth chief election commissioner of India. देखिए हमारे पास अगर हम बात करें, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने अपॉइंटमेंट कर दी है सुशील चंद्र की as the twenty fourth chief election commissioner of India, CEC. देखिए जब भी हम बात करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कब एस्टेब्लिश हुआ? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 1950। 25 जनवरी 1950 को election commission of India establish हुआ। इसीलिए 25 जनवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं नेशनल वोटर्स डे। याद रखिएगा 25 जनवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं, twenty fifth of January observed as national वोटर्स डे, ठीक है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस। आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं और दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, और यहाँ पर ये किसकी जगह लेंगे? सुनील अरोड़ा की, ठीक है। तो सुनील अरोड़ा जी का टेन्योर खत्म हो रहा है तो उनकी जगह सुशील चंद्र बनेंगे नए chief election commissioner of India. और यहाँ पर कौन से आर्टिकल का यूज किया गया है? तो क्लोज टू ऑफ द आर्टिकल 324, आर्टिकल 324 का यूज करते हुए, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 324 का यूज करते हुए इन्हें अपॉइंट किया गया है chief election commissioner of India. चलिए आर्टिकल से रिलेटेड, कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड मैं क्वेश्चन आपसे पूछूंगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का भारत में चुनाव प्रक्रिया को अंजाम देना है, चुनाव प्रक्रिया को आगे बढ़ाना है, लेकिन कौन सा आर्टिकल ये बात करता है? देखिए क्वेश्चन मेरे ध्यान सुनिएगा, which article bar to interfere by the courts in, in electoral matters. जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, which article of the constitution bar to interfere by courts in electoral matters, की कोर्ट इलेक्टोरल मैटर्स में हस्तक्षेप नहीं कर सकती, कौन सा आर्टिकल इस चीज के बारे में बात करता है? मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर देता हूं, which article bar to interfere by courts in electoral matters. So correct answer, simple सा क्वेश्चन था, आर्टिकल 329। जी हाँ, आर्टिकल 329, ठीक है। चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। China opens 5G signal base. तो देखिए स्टूडेंट, चाइना जो है यहाँ पर 5G सिग्नल बेस अपना एस्टेब्लिश कर चुका है, कहाँ पर? गनाबला रडार स्टेशन में, ठीक है। जो जो कहाँ पर लोकेटेड है? जो लोकेटेड है इन रिमोट हिमालयाज। देखिए आपको जो चीज़ पता होनी चाहिए, हिमालय की जब मैं बात करता हूँ तो जो नदर्न साइड जो हिमालयाज हैं वो चाइना की साइड है, और सदर्न साइड आपको देखने को मिलेंगे नेपाल की साइड, ठीक है। हिमालय का जो सदर्न साइड है वो नेपाल की साइड है और नदर्न साइड कहाँ है? चाइना की साइड। तो इससे बेसिकली चाइना को क्या फ़ायदा होगा? देखिए इससे चाइना को 5G कनेक्टिविटी मिलेगी अपने सोल्जर्स के लिए, चाइनीज़ आर्मी को ये और ज़्यादा स्ट्रेंथन कर पाएंगे इन तिब्बत रीजन। तो इंडिया के लिए खतरे की घंटी। तो याद रखिएगा भाई, वर्ल्ड में सबसे highest radar station Gangabal radar station किसके पास है? चाइना के पास है, और यहाँ पर 5G सिग्नल बेस इन्होंने एस्टेब्लिश कर दिया है। देखिए जब भी हम बात करते हैं 5G की, 4G की, तो एक टर्म बार बार यूज़ होती है LTE। एक टर्म हमें बार बार देखने को मिलती है LTE। तो पहले तो आप LTE की फुल फॉर्म याद रखिएगा, लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन। ये एक तो फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन, ठीक है। अच्छा एक बच्चों एक बात और, जब हम 4G की बात करते हैं तो 4G में मैक्सिमम स्पीड जो हो सकती है दैट इज 1 Gbps, अगर सब कुछ सही रहे। लेकिन इंडिया में कहने के लिए 4G है, लेकिन अभी तक 4G प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। तो 4G में मैक्सिमम स्पीड मिल सकती है 1 Gbps की, लेकिन 5G में मैक्सिमम स्पीड कितनी हो सकती है? 20 Gbps की, यानी 20 टाइम्स फास्टर ऑलमोस्ट। Okay, so Everest, Himalaya की बात कर रहे थे, हिमालय का नाम याद रखना, हम इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? माउंट एवरेस्ट। और इसका नाम किसके नाम पर पड़ा? सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर। किसके नाम पर? सर, एक British geographer sir George Everest के नाम पर, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ लेता हूं स्टूडेंट, टेलीकम्युनिकेशन की बात हो रही है तो पूरे वर्ल्ड में टेलीकम्युनिकेशन को मैनेज करने के लिए एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन काम करती है, आईटीयू। जी हाँ, फुल फॉर्म मैं बता देता हूं, that is international telecommunication union, ITU। ये वो संस्था है जो टेलीकम्युनिकेशन को कंट्रोल और रेगुलेट करती है। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि आईटीयू का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? Where is the headquarter of ITU, international telecommunication union? Where is the headquarter of ITU, international telecommunication union? So बच्चों आईटीयू का हेडक्वार्टर आपको कहां देखने को मिलेगा? आईटीयू का हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा जिनीवा स्विट्जरलैंड में। आईटीयू का हेडक्वार्टर आपको कहां देखने को मिलेगा? जिनीवा स्विट्जरलैंड में। चलिए next question, next news sorry. So e Santa web portal for aqua farmers. देखिए यहां पर क्या हुआ है, एक पोर्टल लॉन्च किया गया है पीयूष गोयल जी द्वारा, ठीक है, एक वेब पोर्टल ई संता। ई संता हमारे पास क्या है, देखिए electronic solution for augmenting NACA farmers trade aquaculture. कहीं ना कहीं जो हमारे पास फिश एंड जो हमारे पास एक्वा फार्मर्स हैं उनकी हेल्प करने के लिए, और NACSA की फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, national centre for sustainable aquaculture, ठीक है। तो national centre for sustainable aquaculture basically कहीं ना कहीं यहाँ पर जो हमारी ब्लू रेवोल्यूशन है उसको और आगे बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं ये चीज़ जो है वो की गई है। So it is an electronic marketplace providing platform to connect aqua farmers and the buyers, both national and international level. तो सीधा सीधा आप याद रखिएगा, एक तो हमारे पास एक्वा फार्मर्स की हेल्प करने के लिए कौन सा पोर्टल आया है, ई ई संता, ठीक है, और इसको लॉन्च किसने किया है, ministry of commerce and industry, ठीक है। कौन सी ministry, ministry of commerce and industry, जिसके मिनिस्टर कौन है हमारे पास, पीयूष गोयल। तो सीधा सीधा क्वेश्चन यहाँ पर आप याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास इंटरनेशनल लेवल से न्यूज, इबन अब्दूर, ठीक है, इबन अब्दूर जो रहमान, जो कि हमारे पास एक जाने माने ह्यूमन राइट्स, हमारे पास एक पर्सन जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करने वाले पर्सन थे, ठीक है, इन्हें टाइटन ऑफ ह्यूमन राइट्स भी कहा जाता था, इनकी डेथ हो गई है, ठीक है। आई ए रहमान के नाम से ये पर्सन फेमस थे, तो पाकिस्तान से ये बिलोंग करते। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इबन अब्दुर रहमान की अभी डेथ हुई है, ये कौन थे? So he is the famous human right activist, he is the few famous human right activist. और कहाँ से थे? लाहौर, पाकिस्तान से। इनका जन्म भारत में ही हुआ था, ऑल्दो जब पार्टीशन से पहले की बात है, तो 1930 में हरियाणा में इनका जन्म हुआ था, ठीक है, और बाद में इनकी फैमिली जो है वो पाकिस्तान मूव ऑन कर गई थी। तो पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स वाले एक्टिविस्ट आपको वैसे भी कम देखने को मिलेंगे। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है कि ह्यूमन राइट्स की बात हो रही है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए, सिंपल सा question, human rights day observe कब किया जाता है, ठीक है, ह्यूमन राइट्स डे कब ऑब्जर्व किया जाता है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए।
ओके, करेक्ट आंसर है बच्चों tenth of December. Tenth of December को हम ऑब्जर्व करते हैं ह्यूमन राइट्स डे। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास national digital repository on health and nutrition. तो हमारे पास नीति आयोग ने लॉन्च की है वेबसाइट पोषण ज्ञान। तो आपसे एक पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कि किसने लॉन्च की है एक हमारे पास वेबसाइट पोषण ज्ञान, तो नीति आयोग। नीति आयोग की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, that is national institution for transforming India. Full form आप याद रखेंगे, national institution for transforming India, ठीक है। और ये हमारे पास नेशनल डिजिटल जो रिपोजिटरी है हेल्थ एंड न्यूट्रिशन के ऊपर, इसको डेवलप करने में कोलैबोरेशन रही Bill and Melinda Gates foundation की। देखिए बिल गेट्स आपको पता है वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन हुआ करते थे, अब तो खैर थर्ड फोर्थ नंबर पर आ गए हैं, माइक्रोसॉफ्ट में मेन शेयर होल्डर हैं। ओके, सो यहाँ पर आपने याद रखना है कि ये जो एंटिटी है वो हेल्प हेल्प कर रही है इस पूरे सिस्टम को डेवलप करने। बेसिकली इंडिया में ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा इस सबका कि हमारे पास जो कहीं ना कहीं एक तरह से हेल्थ और न्यूट्रिशन है उसको कैसे इंप्रूव किया जाए। नीति आयोग के बारे में एक तो फुल फॉर्म याद रखना, national institution for transforming India. इसके चेयरमैन का नाम याद रखना, चेयरमैन हमेशा कौन होता है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ठीक है। सो क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, भारत में अभी भी हम बहुत पीछे हैं जब हम बात करते हैं हेल्थ और न्यूट्रिशन की। अभी भी हम बहुत पीछे हैं जब हम बात करते हैं हेल्थ और न्यूट्रिशन की। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि अभी रिसेंटली दो अक्टूबर 2020 में आया था ग्लोबल हंगर इंडेक्स, तो 2020 के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया का रैंक क्या था? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। India's rank in global hunger index 2020, India's rank in global hunger index 2020। So याद रखिएगा बच्चों, ग्लोबल हंगर इंडेक्स बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट होती है। 2020 में जो इंडिया का रैंक रहा था दैट इज 94th, यानी हमें बहुत अभी आगे बढ़ना है, बहुत कुछ करने की हमें ज़रूरत है। इस इस रैंक में हमारा पीछे होना यही चीज़ दर्शाता है। नेक्स्ट हमारे पास इंप्लीमेंटेशन ऑफ प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट किया, सबसे बेस्ट इंप्लीमेंटेशन किसने की है? Udhampur district of Jammu and Kashmir. Udhampur district of Jammu and Kashmir जो कि अभी एक यूनियन टेरिटरी है, तो इसको यहाँ पर मिला है बेस्ट अवार्ड, ठीक है, फर्स्ट पोजीशन। तो इसने यहाँ पर कंस्ट्रक्ट किया है 560 किलोमीटर का रोड। और ये देखिए ये क्यों हो पा रहा है, देखिए समझने की कोशिश की, जब से जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बना है तो चीज़ें काफ़ी सिंप्लीफाई हो गई हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए, वहाँ पर काम करना थोड़ा आसान हो गया है, क्योंकि पहले क्या था सेंटर और स्टेट के बीच में जो कोलैबोरेशन था वो ऑलमोस्ट निग्लिजिबल था। छत्तीसगढ़ को पहला प्लेस मिला है अमंग द ऑल स्टेट. अब याद रखिएगा स्टेट वाइज सबसे बेस्ट पोजीशन किसको मिली है? छत्तीसगढ़ को। और अगर डिस्ट्रिक्ट वाइज बात करें तो उधमपुर डिस्ट्रिक्ट को। दो क्वेश्चन मेरे लिए हो गए। चलिए अगर मैं जम्मू एंड कश्मीर की बात करूं तो याद रखिएगा जम्मू कश्मीर के राइट now लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा।
Manoj Sinha is the current lieutenant governor of the union territory of Jammu and Kashmir, ठीक है। और ये हमारे पास अलग हो चुका है लद्दाख से, ठीक है। चलिए मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है, आप लोगों से क्वेश्चन ये है कि Jammu Kashmir became union territory under which act of the parliament. एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, Jammu Kashmir became union territory under which act of the parliament? Okay, correct answer है जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट नाइन 2019। जी हाँ, याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के तहत हमारे पास जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बना, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास Citi Bank withdraw consumer banking in India. Citi Bank ने फैसला किया, जो वर्ल्ड के सबसे बड़े बैंकों में से एक है, इसका हेडक्वार्टर याद रखिएगा स्टूडेंट, आपको मैं बता दूं, इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? सिटी बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क। एक यूएस बेस्ड बैंक है और आपको इंडियंस हर जगह दिखाई दे जाएंगे। तो सिटी बैंक के जो करंट सीईओ हैं वो इंडिया से ही हैं, इंडियन ओरिजिन से ही कहूँगा, इंडियन तो नहीं कहूँगा, इंडियन ओरिजिन से है, ठीक है, सुनील गर्ग, ठीक है। अब इसने अनाउंस क्या किया है कि ये अपना कंज्यूमर बैंकिंग ऑपरेशन इंडिया में बंद कर देंगे, लेकिन सिर्फ इंडिया में नहीं बंद करने जा रहे, इसके अलावा तेरह कंट्रीज में बंद करने जा रहे हैं। तो आपने याद रखना है कौन से इंटरनेशनल बैंक ने कहा है कि वो अपनी कंज्यूमर बैंकिंग सर्विसेज इंडिया और बाकी उसके साथ बारह और कंट्रीज में बंद करने जा रहे हैं, जिसमें हमारे पास Australia, Bahrain, China, India, Indonesia, Korea, Malaysia, Philippines, Poland और कई सारी कंट्रीज शामिल हैं। तो ये कौन सा बैंक है? Citi bank. Okay, next हमारे पास विजडन, जो कि क्रिकेट की बाइबल कही जाती है, एक बहुत ही फेमस पत्रिका, एक बहुत ही फेमस हमारे पास मैगजीन क्रिकेट की विजडन। इसने क्या किया है, पांच बेस्ट क्रिकेटर को चुना है of the E for each decade. पिछले 50 साल के लिए हर 10 साल में एक बेस्ट क्रिकेटर को चुना है। और आपको सुनकर आ, अच्छा लगेगा कि हमारे पास इसमें तीन इंडियन क्रिकेटर हैं, आउट ऑफ फाइव तीन इंडियन क्रिकेटर हैं, जिसमें सचिन तेंदुलकर हैं, विराट कोहली हैं, कपिल देव हैं। तो यानी कि पांच में से जो 50 साल हमारे पास क्रिकेट वनडे क्रिकेट को पूरे हुए, अभी फिफ्टीथ एनिवर्सरी थी वनडे क्रिकेट की, ठीक है, तो उसके तहत हमारे पास पांच खिलाड़ियों को चुना गया, जिसमें से हमारे पास तीन जो थे वो इंडियन थे। बाकी दो मैं चाहूंगा कि आप खुद चेक करें कि बाकी के दो प्लेयर्स और कौन है। इसके अलावा आपको यहाँ पर यह भी पता होना चाहिए कि आईसीसी क्रिकेट की रेगुलेटरी बॉडी है, तो हमारे पास कहाँ से ऑपरेट करती है? आईसीसी ऑपरेट करती है दुबई यूएई से। लेकिन ये जो हमारे पास ये रैंक, ये जो क्रिकेटर्स को सिलेक्ट किया गया, ये किसने किया है? विजडन ने। विजडन क्रिकेट की बहुत ही फेमस मैगजीन है, ठीक है। और इंग्लैंड के फेमस ऑलराउंडर बेन स्टोक्स को डिक्लेयर किया गया क्रिकेटर ऑफ द ईयर. तो इस बार विजडन ने क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसको डिक्लेयर किया है? बेन स्टोक्स को। चलिए मैं आईसीसी की बात कर रहा था, तो आईसीसी ने अब क्या करना शुरू कर दिया है, प्लेयर ऑफ द मंथ के बारे में बात करनी शुरू कर दी है, ठीक है। सो मेरा क्वेश्चन आप ये आप लोगों से है कि player of the month for the month March, March में आईसीसी ने किस प्लेयर को player of the month declare किया है मार्च 2021?
हाँ जी, ICC men player of the month for March 2021 कौन है? ओके, करेक्ट आंसर है स्टूडेंट भुवनेश्वर कुमार। जहां ये यहाँ याद रखिए, करेक्ट आंसर है भुवनेश्वर कुमार। नेक्स्ट हमारे पास UAE, last news for the day, UAE top civilian award to Yusuf Ali मा, ठीक है। यूसुफ अली मा ये इंडियन ओरिजिन बिजनेसमैन है जो कि अभी अबू धाबी में, सॉरी दुबई में हमारे पास रहते हैं, ठीक है। और अबू धाबी अवार्ड इनको मिला जो यूएई का टॉप अवार्ड है। ये हमारे पास चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, ठीक है। अबू धाबी और दुबई में इनके काफ़ी सारे बिजनेस फैले हुए हैं। लुलु ग्रुप एक हमारे पास कंपनीज हैं, रिटेल कंपनीज हैं, उसके ये करंट हेड है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि किस इंडियन ओरिजिन पर्सन को यहाँ पर यूएई ने अपना टॉप सिविलियन अवार्ड जो है वो दिया है, that is Abu Dhabi award, that is Yusuf Ali मा, ठीक है। सो ये थे लास्ट वीक के Current Affairs स्टूडेंट। आशा करता हूँ आपको सब अच्छे समझ आया होगा। हमसे जुड़े रहिए, do subscribe our channel. Thank you, have a nice day.